नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूं इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल InKhabar के लिए, और बात करेंगे nagina lok sabha सीट की। ये सुरक्षित लोकसभा सीट है और फिलहाल बीजेपी के कब्जे में है। पश्चिमी uttar pradesh में जितनी पिछला जो 2014 का चुनाव हुआ था उनमें से लगभग सभी सीटों पे बीजेपी ने कब्जा किया था। बाद के उपचुनाव में कैराना जरूर वो हार गई थी। तो और 11 अप्रैल और 18 अप्रैल को पहले और दूसरे चरण की वोटिंग जो होने जा रही है उसमें ये पूरे क्षेत्र में बीजेपी का कब्जा है और ये बीजेपी की एक तरह से अग्नि परीक्षा होने वाली है कि पहले और दूसरे चरण के मतदान में उसका क्या होगा, क्योंकि मैक्सिमम सीटें उसके पास है और वो उसको कैसे रिटेन करेगी। तो नगीना जो लोकसभा सीट है वो 2008 के परिसीमन के बाद अस्तित्व में आया था, लिहाजा उसके पहले जो सीट हुआ करती थी वो बिजनौर ही थी जो सुरक्षित सीट हुआ करती थी, और बिजनौर ऐसी सीट है जिसने रामविलास पासवान, मीरा कुमार, मायावती जैसे शख्सियत किस्मत का उसने फैसला किया था। लेकिन नगीना सीट जो है वो दो बार से मतलब यहाँ पे दो परिसीमन के बाद दो बार चुनाव हुए हैं, जिसमें कि एक बार जो है सपा के यशवीर सिंह जीते और दूसरी बार जो है बीजेपी के जो है यशवंत सिंह जीते, यानी कि फिलहाल जो बीजेपी के यशवंत सिंह यहाँ से सांसद हैं। अब सवाल ये है कि क्या उन्होंने क्षेत्र में इतना काम किया कि उनके क्षेत्र में विकास की नदियां बह रही हो और इस इस बिना पे वो वोट मांग ले, ऐसी बात नहीं है। यशवंत सिंह बुरी तरह से घिरे हुए हैं क्योंकि एसपी और बीएसपी ने, एसपी बीएसपी और लोक दल ने जो गठबंधन किया है, इस गठबंधन ने जो है उतारा है गिरीश चंद को, ये सीट गई है बीएसपी के खाते में। पहले तो शुरू में ये बात आ रही थी कि मायावती यहाँ से चुनाव लड़ेंगी, मायावती ने खुद ने तो लोकसभा चुनाव न लड़ने का ऐलान किया, लेकिन गिरीश चंद को टिकट दे दिया है और उधर कांग्रेस ने उतारा है ओमवती को। ओमवती का ये देखा जाए तो चार बार की विधायक, एक बार की सांसद रही हैं और ठीक ठाक उनका इलाके में प्रभाव है। और इधर जो है गिरीश चंद के पास जो है वो दलित, मुस्लिम और जाट का वोट बैंक का पूरा एक उनके पास चंक है। ऐसे में चुनौती बढ़ गई है यशवंत सिंह की कि वो किस तरह से मुकाबला करेंगे। तो इसमें उनके पास मुकाबला करने के लिए सिवाय इसके कि पीएम मोदी का जो व्यक्तित्व है या जो एयर स्ट्राइक हुई है या जो राष्ट्रवाद का नारा जो है बुलंद किया जा रहा है, हिंदुत्व और राष्ट्रवाद की जो राग बीजेपी ने छेड़ी है, वही उनके पास आसरा है, वही उनके पास सबसे बड़ा एसेट है जिसके आ, बिना पे वो एक तरह से ध्रुवीकरण कर सक, करा सकते हैं और वो सोच सकते हैं कि यदि ये उनका कार्ड चल गया तो फिर सीट निकल जाएगी, अदरवाइज जो गठबंधन है और कांग्रेस ने उन्हें मिल करके उसने घेर लिया है।
और जहाँ तक वोट की बात है तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा छः सवा छः लाख के आसपास मुस्लिम हैं और उसके बाद दलित मतदाताओं की संख्या है जो कि उनके आधे लगभग सवा तीन लाख के आसपास है और उसके बाद सवर्णों का नंबर आता है। और यहाँ पे जो विधानसभा की सीटें हैं उसमें नगीना है, नजीबाबाद है, नहटौर है, नूरपुर है और धामपुर विधानसभा सीट है। नूरपुर वही सीट है जहाँ से कि जब कैराना के साथ विधानसभा का चुनाव हुआ था तो ये सीट भी बीजेपी के हाथ से निकल गई थी। तो ये यशवंत सिंह के सामने चुनौती है कि पारी पार्टी के कार्यकर्ताओं के जो उन्होंने उपेक्षा की है या ज़मीन पे उतना उनका काम नहीं दिख रहा है, उसको लेकर के गठबंधन और कांग्रेस उनको घेरने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखते ये हैं कि किस तरह से यशवंत सिंह अपनी सीट बचाते हैं, बचा भी पाते हैं या जो है गठबंधन के हाथ को गंवा देते हैं। तो जो भी इसमें और अपडेट होगा हम आपको बताते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर, उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट जरूर करें। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।